ये हफ्ता काफ़ी ज़्यादा खास था क्योंकि इस हफ्ते मैं दो कंटेंट के लिए बहुत ही एक्साइटेड था। पहला था you season four part one और दूसरी ये फिल्म जो कि एक रोम कॉम है और मैं रोम कॉम का काफ़ी बड़ा वाला फ़ैन हूँ, आपको पता होगा अगर आप मेरे चैनल को पहले से फॉलो करते आ रहे हैं। Your place or mine ये एक रोम कॉम फिल्म है जिसकी लेंथ लगभग दो घंटा है, यानी आपको इसे देखने के लिए एक अच्छा खासा टाइम देना होगा, जो कि अब देना कितना सही है कितना नहीं चलिए जानते हैं। जिसकी कहानी फॉलो करती है पीटर और डेबी को, जो दोनों बेस्ट फ्रेंड है लगभग बीस साल से और एक दूसरे से एकदम अलग हैं, पर कुछ रीजंस के चलते डिसाइड करते हैं एक दूसरे के साथ घर और अपनी लाइफ को चेंज करने का। जहाँ पीटर एली में रहकर डेबी के बेटे को संभालता है, वहीं डेबी न्यूयॉर्क में अपने बारे में और जानना स्टार्ट करती है। जिसके बाद फिल्म में क्या कुछ होता है वो जानने के लिए आपको देखना होगा इस पूरी की पूरी फिल्म को। बात करूँ कास्टिंग की तो रीस वेदरस्पून और एस्टन किचर दोनों की परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया थी और फिल्म का एक काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट, तो कि स्टार्ट टू एंड तक हमें फिल्म से बांधे रखते हैं। क्योंकि बात करूँ कहानी की तो नो डाउट कहानी सिंपल है और प्रिडिक्टेबल है, क्योंकि ये एक रोम कॉम फिल्म है जिसमें आपको कई सारे क्लीशे मोमेंट्स देखने मिल जाएंगे जो कि हमने पहले भी कई सारी रोम कॉम मूवीज में देख रखे हैं, यहाँ तक कि क्लासिक एयरपोर्ट वाला सीन भी। पर हाँ, कहानी सिंपल थी, प्रिडिक्टेबल थी, आगे क्या होगा एंड में क्या होगा हमें पहले से ही पता होता है, पर फिर भी ये एक काफ़ी बढ़िया फिल्म थी जिसे मैंने स्टार्ट टू एंड तक बहुत इंजॉय किया, जिसका रीज़न है कहानी की प्रेजेंटेशन जो कि बहुत ही अच्छे से की गई है। जिसमें सबसे पहले बात करूँ केमिस्ट्री की तो दोनों ही एक्टर्स के बीच की केमिस्ट्री बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और फिल्म का अगेन एक काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट। फिर भले से दोनों साथ हो या फिर डिफरेंट प्लेसेस पर एक दूसरे के बारे में सोचना और जानना और फोन पर बात करना, इन्हीं सभी चीज़ों के जरिए जिस तरीके से दोनों के बीच की केमिस्ट्री और रिलेशनशिप को बिल्ड किया गया है वो बहुत ही बढ़िया था। वहीं दोनों का एक दूसरे के बारे में सोचना और एक दूसरे की केयर करना और दोनों के बीच की बातचीत ये बिलीव करा देती है कि दोनों बेस्ट फ्रेंड है, वो भी लगभग बीस साल से। हाँ, तो कह सकते हैं कि दोनों एक्टर्स की एक्टिंग और कैरेक्टर्स ही हैं जो कि इस फिल्म को अच्छा और कहीं ना कहीं देखने लायक बनाते हैं। क्योंकि इसके अलावा बात करूँ कॉमेडी की तो वो कुछ जगहों पर काम आती है और कुछ जगहों पर आप समझ ही सकते हो। बाकी बीजीएम अच्छा था, डायरेक्शन अच्छा था और कुछ एक्टर्स की एक्टिंग भी जो कि आपको थोड़ी बहुत पसंद आ सकती है। तो ओवरऑल मेरी नज़र में Your Place Or Mine एक काफ़ी अच्छी खासी फिल्म है जिसे आप एक बार चेकआउट डेफिनेटली कर सकते हो। अगर आप रोम कॉम मूवीज देखना पसंद करते हो जो कि आपको नेटफ्लिक्स पर मिल जाएगी, वो भी हिंदी डब में, पर आप इसे फैमिली के साथ नहीं देख सकते। जिसे ध्यान में रखते हुए मैं इस फिल्म को दूंगा थ्री स्टार्स। बाकी अगर आपने देख लिया तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको फिल्म कैसी लगी और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।